So hey guys, most welcome to your channel aivy defence career. दोस्तों, आप सभी के साथ मैं आज शेयर करने वाला हूं इंडियन एयरफोर्स एग्जामिनेशंस के लिए कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप्स के बारे में। तो डियर फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को एग्जामिनेशन देना है प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर देखकर जाइएगा। फ्रेंड्स, मैंने चार बार एग्जामिनेशंस क्वालिफाई करा है और मैं आपको अपनी खुद की स्ट्रेटजी इस वीडियो में बताने वाला हूं, जो शायद ही कोई बंदा आपको अपनी स्ट्रेटजी बताता है। तो भाई, मैंने एग्जामिनेशंस को किस तरह क्वालिफाई करा है, एग्जामिनेशंस के टाइम कौन सी प्रॉब्लम्स आती हैं और इन बीस दिनों में आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है, इसके बारे में मैं आप सभी से आज बात करने वाला हूं भाई। तो ज़रूर ध्यान से वीडियो को देखिएगा, प्लीज़ एक लाइक करिएगा और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर वीडियो को शेयर करिएगा। और भाई, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और आज हम लोग देखेंगे इंडियन एयरफोर्स के लिए स्ट्रेटजी, इन बीस दिनों में आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है। तो भाई, सबसे पहले हम लोग आते हैं कि आपको करना क्या है इन बीस दिनों में, आपको करना क्या है। क्योंकि फ्रेंड्स, एक बात आप लोग ध्यान रखिएगा कि यही बीस दिन, यही बीस दिन आपको एयरमैन की वर्दी भी दे सकते हैं और यही बीस दिन आपको ज़िंदगी भर के लिए पछतावा भी दे सकते हैं। तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को देखिएगा ध्यान से और जो भी मैं बता रहा हूँ उसको ज़रूर फॉलो करिएगा। अगर आप लोग फॉलो करते हैं, मैं गारंटी लेता हूँ कि आप भी एग्जामिनेशंस को क्वालिफाई ज़रूर करेंगे। और भाई, एक बात मैं आपको और बता दूं कि मैंने चार बार एग्जामिनेशंस को क्वालिफाई कर, करा है, बट अनफॉर्चुनेटली मेडिकल अनफिट होने के कारण मैं ज्वाइन नहीं कर पाया हूं। इस बार मेरा लास्ट अटेम्प्ट है। मैंने अपनी तैयारी के बीच में इम्पोर्टेंट टाइम निकालकर आप लोगों के लिए, केवल आप लोगों के लिए ये वीडियो बना रहा हूं, तो प्लीज़ ध्यान से देखिए। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं आपको क्या करना है। तो दोस्तों, आप लोग वन बाय वन करके सुनिएगा कि आपको क्या-क्या करना है। सबसे पहला काम आपको केवल और केवल इन बीस दिनों में रिवीजन करना है, पहला काम। दूसरा नंबर, आपको प्रैक्टिस सेट सॉल्व करने हैं। मैं इन बीस दिनों के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे पहला आपको केवल और केवल रिवीजन करना है, आप एक्स ग्रुप से हो चाहे वाई ग्रुप से हो। दूसरा काम प्रैक्टिस सेट सॉल्व करना है। और भाई तीसरा काम आपको पूरी नींद लेनी है। ध्यान दीजिएगा, आपको पूरी नींद लेनी है, पाँच से छः घंटे आपको ज़रूर सोना है। ये नहीं करना है कि आप जो है तीन बजे चार बजे भोर तक पढ़ते हैं और उसके बाद जो है आप जल्दी ही सुबह उठ जाते हैं। आप पूरा नींद अगर नहीं लेंगे, जो भी पढ़ेंगे दिमाग में आपके नहीं रहेगा, वो लिख के ले लीजिए, वो आप भूल जाएंगे या फिर उसमें एग्जामिनेशंस के टाइम आपको कन्फ्यूजन हो जाएगा और आपका वो क्वेश्चन लगेगा नहीं।
तो ध्यान दीजिए, पाँच से छः घंटे आपको पूरी नींद ज़रूर लेनी है। चौथा पॉइंट भाई ये है, आपको डीमोटिवेट नहीं होना है इस इन बीस दिनों में। मैं आपको वीडियोस बनाकर मोटिवेट करता रहूँगा, बट एक बात ध्यान दीजिएगा, आपको डीमोटिवेट नहीं होना। और डीमोटिवेट कैसे होना है, कुछ बंदों की ये प्रॉब्लम आती है कि सर मैं प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर रहा हूँ और मेरे मार्क्स ज़्यादा नहीं आ रहे हैं, मैंने एक ग्रुप की प्रैक्टिस सेट्स जो हैं वो सॉल्व करी और मेरे तीस नंबर, बत्तीस नंबर या पैंतीस नंबर आ रहे हैं, तो मेरा क्या होगा। तो भाई इसका टेंशन आपको नहीं लेना है, आपको केवल और केवल प्रैक्टिस सेट ही सॉल्व करने हैं और ध्यान देना है कि आपके क्वेश्चन कहाँ गलत हुए हैं। डीमोटिवेट होने से तो कुछ भी नहीं होगा। हाँ, आप अपनी गलतियों पर अगर काम करेंगे तो शायद आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा हो और आपको एयरमैन की वर्दी मिल सकती है और मिल जाएगी भाई, मिल जाएगी। तो ये रहा आपका चौथा पॉइंट। पांचवा पॉइंट, आसान प्रैक्टिस सेट सॉल्व करने हैं। आसान यानी कि इजी या मॉडरेट लेवल के जो प्रैक्टिस सेट हैं वही आपको सॉल्व करने हैं। और ये प्रैक्टिस सेट आपको कहाँ से मिलेंगे, अगर आप लोग चाहते हैं तो आप लोग कमेंट करिएगा, मैं आपको बता दूंगा कि कौन सी बुक्स जो हैं प्रैक्टिस सेट के लिए बढ़िया रहेंगी। वैसे आपको आसान और मॉडरेट लेवल के ही प्रैक्टिस सेट सॉल्व करने हैं, ये नहीं कि कुछ ऐसा हार्ड प्रैक्टिस सेट लेकर आप बैठ जाते हैं कि आपको उसमें से सत्तर में से केवल बीस ही क्वेश्चन आ रहे हैं, पच्चीस ही क्वेश्चन आ रहे हैं, तो आपको केवल डीमोटिवेशन होगा। मैंने ऊपर बताया चौथे पॉइंट में कि आपको डीमोटिवेट नहीं होना है, तो इसका ध्यान रखिएगा। और नेक्स्ट पॉइंट हमारा है छठवां पॉइंट, क्या है, आपको टारगेट फिक्स करना है अपना। ओके भाई देखिए, वीडियो थोड़ा लंबी होगी बट मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ और मैंने एग्जामिनेशंस क्वालिफाई करा है दोस्त। तो वो बंदा जो एग्जामिनेशंस क्वालिफाई करता है और बार-बार क्वालिफाई कर रहा है, तो प्लीज़ एक्सपीरियंस पर अगर ध्यान देंगे आप लोग तो आप लोगों के लिए ही बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाला है। तो आपको छठवां पॉइंट ये है कि अपना टारगेट फिक्स करना है। और टारगेट क्या फिक्स करना है कि आपको किस सब्जेक्ट्स में इंडिविजुअली कितने मार्क्स लाने हैं। ओके, चाहे आप वाई से हो या फिर एक्स ग्रुप से हो, आपको इंडिविजुअली कितने मार्क्स लाने हैं और टोटल जो है ओवरऑल कितने मार्क्स आपको लाने हैं, ये टारगेट आप लोग फिक्स कर लीजिए इन बीस दिनों में। ठीक है भाई, नेक्स्ट अगर बात करें सातवां पॉइंट, तो आपको ये फिक्स करना है कि इन बीस दिनों में, इन बीस दिनों में आपको क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। ध्यान दीजिएगा बात को, आप लोग ही ये फिक्स कर सकते हैं भाई, मैं फिक्स नहीं कर सकता हूँ। मैंने जो पढ़ा है मैं जानता हूँ कि मैंने क्या पढ़ा है और उसका रिवीजन मैं करूँगा।
और आप लोग जानते हैं कि आप लोगों ने क्या पढ़ा है, आपको कौन सा चैप्टर हार्ड लगता है और कौन सा चैप्टर इजी लगता है। तो फिर फ्रेंड्स आप लोग फिक्स कर लीजिए कि इन 20 दिनों में आपको क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। अब भाई मैं बात कर लेता हूं कि इन 20 दिनों में आपको क्या नहीं करना है। सबसे ज़्यादा ध्यान दीजिएगा यहाँ पे कि आपको ये जो काम है वो नहीं करने हैं। इससे आप डीमोटिवेट होंगे, आपके मार्क्स कम होंगे और शायद आप एग्जामिनेशंस क्वालिफाई न कर पाएँ। तो इस पर ध्यान दीजिएगा। पहला चीज़, आपको न्यू कॉन्सेप्ट नहीं करने हैं। जो भी आपने पुराने कॉन्सेप्ट करे हैं उन्हें ही करिए, उनका ही रिवीजन करिए। मैंने फर्स्ट पॉइंट में बताया आपको रिवीजन करना है। नए कॉन्सेप्ट करने से क्या होगा? क्या ज़रूरी है कि जो कॉन्सेप्ट आप कर रहे हैं वो एग्जामिनेशन में आएगा? ये भी ज़रूरी नहीं है। और आप अगर रिवीजन करते हैं तो जो कॉन्सेप्ट आपने पढ़े हैं कम से कम आप उनको तो बना सकते हैं। तो आपको केवल रिवीजन करना है, न्यू कॉन्सेप्ट नहीं करने हैं। सेकेंड पॉइंट, हार्ड और लेंदी क्वेश्चन जो भी हैं, जो भी हार्ड क्वेश्चन है, कुछ बंदे एनडीए लेवल के इस टाइम जो है क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, तो भाई पीएचडी नहीं करनी आपको। आप लोग जो है, आप लोगों को हार्ड और लेंदी क्वेश्चन सॉल्व नहीं करने हैं। थर्ड पॉइंट, रात को ज़्यादा देर तक नहीं जागना है और अगर जागते हैं तो आपको सुबह में पूरी नींद लेनी है, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट चौथा पॉइंट, आपको मोटिवेट रहना है। वैसे मैं आपको वीडियोस बना के मोटिवेट करता रहूँगा, लेकिन भाई मेरा भी लास्ट अटेम्प्ट है, सो प्लीज़ अगर आप लोगों को अपने आप से आपको मोटिवेट होना है, मैं जो है वीडियोस आपको ज़रूर प्रोवाइड करूँगा, ये मेरा वादा है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं पांचवा पॉइंट जो आपको नहीं करना है वो हार्ड प्रैक्टिस सेट नहीं लगाना है। छठवां काम, भाई देखिए आईपीएल आ रहा है इस टाइम और आप लोग जो है आईपीएल में लग जाते हैं और सैटरडे संडे तो भाई दो दो आईपीएल मैच आ रहे हैं, तो फिर इसमें आपका केवल टाइम बर्बाद होगा, क्योंकि अगर आप आईपीएल देखते हैं इस टाइम तो फिर आप लोग क्या करेंगे कि उस पर बहस भी होंगे आपके फ्रेंड्स के साथ, ये टीम जीतेगी, ऐसा होगा, ऐसा होना चाहिए था, तो फिर फ्रेंड्स आप लोगों के लिए ही दिक्कत हो जाएगी। आईपीएल अगले साल भी होगा, लेकिन अगले साल आपको एज नहीं रहेगी कि आप एग्जामिनेशन दे पाएँ। सो प्लीज़ आप लोग आईपीएल से ज़्यादा एग्जामिनेशंस पर फोकस करिए, वो आप लोगों के लिए बेटर होगा। नेक्स्ट सेवेंथ पॉइंट जो है, आपको क्या नहीं पढ़ना है, आप जो है उसको लिख लीजिए। 20 दिनों में आपको क्या नहीं पढ़ना है, मैंने आपको बता दिया था अगले सेवेंथ पॉइंट में कि आपको क्या करना है या क्या पढ़ना है, और इसमें आप लोग जान जाइए कि आपको क्या नहीं पढ़ना है। तो भाई ये 7 पॉइंट थे क्या करना है और 7 पॉइंट थे क्या नहीं करना है। तो भाई अगर आप लोग जो भी मैंने टिप्स बताए हैं इन टिप्स को फॉलो करते हैं तो आप लोग एग्जामिनेशंस को ज़रूर क्वालिफाई करेंगे।
जरूर क्वालिफाई करेंगे दोस्त। तो अगर कोई भी टॉपिक पर और भी वीडियो चाहिए या फिर इसमें कुछ भी समझ में ना आया हो या मुझसे कुछ भी छूट गया हो तो प्लीज़ एक बार कमेंट करिएगा, मैं वीडियो बनाने की ज़रूर कोशिश करूंगा। So friends, best of luck for your examinations and first your preparation. So friends, thank you for watching my video.